Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं लसिका यानी लिम्फ क्या है और लिम्फेटिक सिस्टम क्या है, लसीका_तंत्र क्या है, इसके बारे में डिटेल में बता रही हूँ। दोस्तों, इसके पहले मैं ब्लड क्या है, ब्लड सर्कुलेशन क्या है एंड ब्लड के अंतर्गत प्लाज्मा क्या है, ब्लड सेल्स क्या है, ब्लड सेल्स के अंतर्गत आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स क्या है, इसके बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ। इसके बारे में जानने के लिए चैनल के एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर, लसिका के बारे में जानते हैं। लसिका यानी लिम्फ। दोस्तों, लसिका जो है यह रंगहीन पारदर्शक द्रव है जो प्लाज्मा के समान स्वच्छ और श्वेत है। लसिका में यानी लिम्फ में आरबीसी का अभाव होता है, यानी आरबीसी नहीं पाया जाता है। डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा इसमें उपस्थित होता है और प्रोटीन की मात्रा इसमें कम होती है और उत्सर्जी पदार्थ इसमें अधिक होते हैं। लसिका है क्या? यह रक्त कोशिकाओं से छना हुआ तरल द्रव है। क्या है? रक्त कोशिकाओं यानी ब्लड कैपिलरीज से छना हुआ तरल द्रव है। रुधिर तथा ऊतक द्रव के बीच का द्रव होता है। रुधिर कोशिकाएं प्रत्येक अंगों, ऊतकों व कोशिकाओं तक नहीं जा पाती हैं, इसलिए जहां रुधिर कोशिकाएं नहीं जा पाती हैं वहां पे पोषक तत्वों को लसिका पहुंचाती है। यानी प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी कोशिकाओं की दीवारों से जो छना हुआ द्रव होता है वही लसिका होता है। यह छनकर प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी कोशिकाओं की दीवारों से छनकर ऊतक व कोशिकाओं तक पहुंचती है और इसी छने हुए द्रव को यानी प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी कोशिकाओं की दीवारों से छने हुए द्रव को लसिका कहते हैं। फिर लसीका_तंत्र द्वारा तरल वापस रुधिर में पहुंचाया जाता है। यानी ऊतकों व अंगों की कोशिकाओं के बीच पोषक पदार्थों जैसे O2, CO2 व उत्सर्जित पदार्थों का आदान प्रदान होता है। जैसे कि दोस्तों, रुधिर कोशिकाओं से प्लाज्मा तथा रुधिर कणिकाएं छनकर सभी पोषक तत्वों के साथ ऊतकों में पहुंचा दी जाती है। फिर ऊतकों व कोशिकाओं से उत्सर्जित पदार्थों को ग्रहण करके पुनः रक्त शिराओं के द्वारा रक्त में लाकर रक्त शिराओं के द्वारा रक्त में मिलकर हृदय के दाएं भाग के दाएं अलिंद में पहुंचा देता है। ठीक है, जैसे कि दोस्तों रक्त प्लाज्मा, रक्त रुधिर कोशिकाओं से प्लाज्मा और WBC कोशिकाओं की दीवारों से छन करके जो छना हुआ द्रव होता है वही लसिका होता है। जहां रक्त नहीं पहुंच पाता है वहां पे ये लसिका सभी पोषक तत्वों को वहां पे पहुंचाती है और वहां से जो उत्सर्जित पदार्थ होता है उस उत्सर्जित पदार्थों को लेकर के रक्त शिराओं के द्वारा रक्त में मिला दी जाती है और रक्त में मिलकर यह हृदय के दाएं भाग के दाएं अलिंद में पहुंचा देता है। एंड दोस्तों आंत्र में वसी अम्ल तथा ग्लिसरॉल का अवशोषण अक्षीर वाहिनियों लैक्टियल्स द्वारा होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है यह कि हमारे आंतों में वसी अम्ल और ग्लिसरॉल का अवशोषण किसके द्वारा होता है? अक्षीर वाहिनियों द्वारा। किसके द्वारा होता है? अक्षीर वाहिनियों द्वारा। ठीक है, यानी लैक्टियल्स द्वारा। इसको आप विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों लसिका गांठें जो होती हैं, लसिका अंगों व गांठों में लिम्फोसाइट्स का निर्माण होता है या परिपक्वन होता है और इन्हीं अंगों व गांठों में एंटीबॉडीज यानी प्रतिरक्षी का भी निर्माण होता है, जो प्रतिरक्षा तंत्र का मुख्य भाग है, वह प्रतिरक्षा में भाग लेता है। जैसे कि दोस्तों WBC के अंतर्गत लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट्स ये सब आता है। लिम्फोसाइट्स क्या है इसके बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ ब्लड वाले वीडियो में। एंड लिम्फोसाइट्स जैसे कि दोस्तों दो प्रकार का होता है, D lymphocyte and T lymphocyte. जो टी लिम्फोसाइट होता है वो बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। जैसे कि जो एंटीबॉडीज होता है यह टी लिम्फोसाइट को बताता है, जब कोई बैक्टीरिया शरीर में प्रवेश करता है तो लिम्फोसाइट उसको मार देता है और जो मोनोसाइट्स होता है वो इसको भक्षण कर लेता है। एंड दोस्तों हम जानते हैं कि लसिका कहाँ कहाँ पाया जाता है, कहाँ कहाँ भरा होता है। लसिका जो होता है शरीर के अन्य गुहाओं जैसे कि हृदय की पेरिकार्डियल गुहा, फेफड़ों की प्लूरल गुहा, अक्षीर वाहिनियों या लैक्टियल्स में, उदर गुहा में, हड्डियों की जोड़ों पर जहाँ पे साइनोवियल गुहाओं यानी साइनोवियल गुहाओं में द्रव भरा रहता है वहां पे यह पाया जाता है। और ये लसिका कहाँ पे नहीं पाई जाती है? जैसे कि उपास्थि यानी कार्टिलेज में, हमारे ब्रेन में, स्पाइनल कॉर्ड में नहीं पाया जाता है।
एंड दोस्तों, लसीका क्या है इसको तो हम समझ गए। अब इसका समस्त शरीर में परिसंचरण कैसे होता है तो हम लसीका तंत्र के बारे में यानी लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में अब बात करेंगे। जैसे कि दोस्तों, लसीका तंत्र यानी लिम्फेटिक सिस्टम बंद परिसंचरण प्रकार का तंत्र है। जैसे मनुष्य में रक्त परिसंचरण तंत्र के अतिरिक्त एक अन्य तरल परिसंचरण तंत्र पाया जाता है जिसे लसीका तंत्र कहते हैं। यह तंत्र लसिका केशिकाएं यानी लिम्फ कैपिलरीज, लसिका वाहिनियों यानी लिम्फ वेसल्स एंड लसिका गांठों यानी लिम्फ नोड्स एंड लसिका अंगों यानी लिम्फ ऑर्गन्स से मिलकर बना होता है। लसिका का जो परिसंचरण होता है रुधिर के विपरीत एक ही दिशा में, अर्थात लसिका का प्रवाह सदैव अंगों से हृदय की ओर होता है। कहाँ होता है? रुधिर के विपरीत सदैव अंगों से हृदय की ओर। जबकि रुधिर का परिसंचरण कैसे होता है? यह शुद्ध रक्त को रुधिर जो होता है वह शुद्ध रक्त हृदय से अंगों की ओर जाता है और अशुद्ध रक्त अंगों से हृदय की ओर जाता है। जबकि लसिका क्या करता है? सदैव अंगों से हृदय की ओर ही जाता है। अब बात करते हैं इनके सारे सर्कुलेशन प्रोसेस की। जैसे कि सबसे पहले बात करेंगे लसिका केशिकाओं की। लसिका केशिका यानी लिम्फ कैपिलरीज। जैसे कि दोस्तों, विभिन्न अंगों में महीन नलिकाओं के जाल हैं जो ऊतकों का सारा द्रव एकत्रित करता है और आंत्र में इनकी संख्या अक्षीर वाहिनियां यानी लैक्टियल्स कहलाती हैं। यही जो लसिका केशिकाएं होती है ये आंत्र में जो होती है वह वहां पे यह अक्षीर वाहिनियां यानी लैक्टियल्स कहलाती हैं। ये पचे हुए भोजन से वसी अम्ल तथा ग्लिसरॉल का अवशोषण करती है। ये अक्षीर वाहिनियां क्या कहती हैं? लैक्टियल्स पचे हुए भोजन से वसी अम्ल तथा ग्लिसरॉल का अवशोषण करती है। वसी अम्ल तथा ग्लिसरॉल मिलकर इमल्सीकृत वसा बनाते हैं और जिसे काइल कहते हैं। एंड दोस्तों, लसिका केशिकाओं का अभाव मतलब कहाँ नहीं पाया जाता है? यह कार्टिलेज यानी उपास्थि, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड आदि में नहीं पाया जाता है। अब बात करते हैं लसिका वाहिनियों की यानी लिम्फ वेसल्स की। जैसे कि दोस्तों, यही जो लसिका केशिकाएं थी, लिम्फ कैपिलरीज थी, महीन नलिकाओं का जाल, वही आपस में मिलकर लसिका वाहिनियों का निर्माण करती हैं, जहां से केशिकाओं से ऊतक द्रव लसिका वाहिनियों में लाया जाता है। इसकी रचना शिराओं के समान होती है, किंतु दीवारें सिराओं की अपेक्षा पतली होती है। इनमें यानी इनके लसिका वाहिनियों के भीतर हृदय की ओर खुलने वाले एक तरफा प्यालेनुमा कपाट होते हैं। संख्या में इस सिराओं के कपाटों की अपेक्षा अधिक होती है। पेशियों के संकुचन द्वारा लसिका वाहिनियों पर दबाव पड़ता है, जिससे लसिका ऊपर की ओर प्रवाहित होता है। जैसे कि दोस्तों, लसिका वाहिनियां परस्पर मिलकर दो बड़ी लसिका वाहिनियां बनाती हैं, एक बाईं वक्षी लसिका वाहिनी, दूसरा दाईं वक्षी लसिका वाहिनी। बाईं वक्षी लसिका वाहिनी बाएं तरफ के सभी अंगों की तरफ खुलती हैं और दाईं वक्षी लसिका वाहिनी दाएं तरफ के सभी अंगों की तरफ खुलती हैं। बाईं वक्षी लसिका वाहिनी दाएं तरफ के सभी अंगों, बाएं तरफ के सभी अंगों जैसे कि सिर, ग्रीवा, वक्ष के बाएं भागों, बाएं अग्रपाद, पश्चपाद, आहार नाल, वक्ष एवं उदर भागों की लसिका वाहिनियां खुलती हैं। एंड यह डायफ्राम के पीछे उदर गुहा में स्थित थैलीनुमा सिस्टर्ना काइलाई से जुड़ी रहती हैं। यह वक्षीय नलिका द्वारा बाईं सबक्लेवियन के संधि स्थल पर खुलती है और दाईं वक्षीय लसिका वाहिनी दाईं तरफ के सभी अंगों की तरफ खुलती है। यह सबक्लेवियन सीरा तथा दाईं आंतरजुगुलर सीरा के संधि स्थल पर खुलती है। अब बात करते हैं लसिका गांठों की, यानी लिम्फ नोड्स की। ये वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, लसिका गांठें। लसिका वाहिनियां जो होती हैं वो कुछ स्थानों पर फूलकर लसिका गांठों का निर्माण करती हैं। वही लसिका वाहिनियां कुछ स्थानों पर फूल जाती हैं और फूलकर लसिका गांठों का निर्माण करती हैं। लसिका ऊतक की बनी गोल व अंडाकार रचना होती है। लसिका वाहिनियों में जगह जगह विभिन्न आकार की छोटी छोटी गांठें होती हैं। यही नोड्स जो है, गांठें जो है, आपस में संयोजी ऊतक यानी कनेक्टिव टिश्यू से जुड़ी रहती हैं। लिम्फोसाइट्स का निर्माण करके ये जो गांठें होती हैं, लिम्फोसाइट्स का निर्माण करके उन्हें लसिका में मुक्त करती हैं। यह लसिका को छान कर साफ करती है। लसिका गांठें जो है, इसका मुख्य कार्य होता है बैक्टीरिया व अन्य हानिकारक पदार्थों का भक्षण करके उन्हें नष्ट करती हैं। यह आंत्र की श्लेष्मा में छोटे व गोल अंडाकार पुटकों के रूप में होती हैं, जिन्हें लसिका पुटक कहते हैं। यह एंटीबॉडीज व एंटीटॉक्सिन का निर्माण करती है और लसिका में से हानिकारक जीवाणुओं से को अलग करती है। रक्त में श्वेत रक्त कणिकाओं की पूर्ति भी करता है।
अब बात करते हैं दोस्तों लसिका अंग यानी लिम्फ ऑर्गन्स की। जैसे कि दोस्तों लसिका केशिकाओं तथा वाहिनियों के अतिरिक्त लसिका तंत्र में लसिका वाहिनियों से संबंधित लसिका ऊतकों से बने लसिका अंग होते हैं, जैसे थाइमस ग्लैंड, स्प्लीन यानी प्लीहा और टॉन्सिल। थाइमस ग्लैंड के बारे में यहाँ पे बस थोड़ा सा बताऊंगी दोस्तों, डिटेल में नहीं जाऊंगी। जब थाइमस ग्लैंड के बारे में बताऊंगी उस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगी। जैसे थाइमस ग्लैंड दोस्तों अनियमित आकार की वक्ष गुहा में दोनों फेफड़ों के बीच स्थित होता है। वयस्क प्राणी में यह लेस मात्र में ही रह जाती है और यह लिम्फोसाइट्स का निर्माण भी करती है। जैसे कि दोस्तों थाइमस ग्लैंड वयस्क होने पर लेस मात्र रह जाता है यानी समाप्त हो जाता है। जैसे कि दोस्तों थाइमस ग्लैंड में महान इम्यूनिटी पावर होती है, जैसे कि बच्चों में ये भरपूर मात्रा में पाया जाता है और बड़े होने पर लुप्त हो जाता है, इसलिए बच्चों में इम्यूनिटी पावर ज्यादा होती है, वो मिट्टी खाकर भी पचा लेते हैं, जबकि वयस्क लोग ऐसा नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट है टॉन्सिल। टॉन्सिल जो हमारे कंठ पर होता है, फेरिंग्स पर यानी ग्रसनी पर, और कंठ, ग्रसनी और कंठ के पास जो निकला हुआ होता है घंटी जैसा, उसी को टॉन्सिल या एपिग्लोटिस कहते हैं। और यह ग्रसनी यानी फेरिंग्स की श्लेष्मा झिल्ली में स्थित होती है। यह लिम्फोसाइट्स के निर्माण में इनका भी विशेष योगदान होता है। नेक्स्ट है प्लीहा यानी स्प्लीन। यह गहरे लाल रंग की लंबी किंतु चपटी व अत्यधिक संवहित लसिका ग्रंथि होती है। उदर गुहा में आमाशय के फंडिक भाग तथा डायफ्राम के बीच पेरिटोनियम के दो वलनों द्वारा सधा रहता है। यह लसिका गांठों की भांति लसिका प्रवाह में स्थित न होकर के रुधिर प्रवाह में स्थित होता है। और स्प्लीन का कार्य क्या होता है? यह लिम्फोसाइट्स का निर्माण करता है, टूटी फूटी आरबीसी तथा प्लेटलेट्स को नष्ट करके रुधिर की सफाई करता है, इसलिए इसको रक्त का कब्रिस्तान कहते हैं। जैसे कि दोस्तों रक्त मरने के बाद जा करके स्प्लीन में, रक्त कहाँ पे मरता है? स्प्लीन में जाकर के मरता है। जन्म कहाँ होता है? बोन मैरो में, ठीक है। निर्माण बोन मैरो में होता है और मरता है कहाँ पे? स्प्लीन में, प्लीहा में, ठीक है। इसलिए इसको रक्त का कब्रिस्तान या ब्लड बैंक भी बोला जाता है। रक्त की अतिरिक्त मात्रा को संग्रह करने का कार्य भी यह करता है स्प्लीन। एंटीबॉडीज का संश्लेषण भी करता है और भ्रूणावस्था में आरबीसी का निर्माण भी करता है। जैसे कि दोस्तों रक्त का निर्माण भ्रूणावस्था में आरबीसी और लीवर में होता है, भ्रूणावस्था में आरबीसी का निर्माण स्प्लीन यानी प्लीहा और लीवर में होता है और वयस्कावस्था में बोन मैरो में होता है। तो दोस्तों ये हमने लसिका और लसीका तंत्र के बारे में डिटेल में जाना। I hope कि दोस्तों सभी टॉपिक आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिली और आपके लिए मैं ऐसे ही वीडियो लाती रहूँ। दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।